Hello friends, this is Purnima from Subharti computer classes. आज की वीडियो में हम बात करेंगे GST के बारे में कि GST क्या होता है, GST के कितने टाइप्स हैं, GST किस तरीके से चार्ज किया जाता है और GST में GSTR-1, GSTR-2, GSTR-3B ये सब क्या है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। GST, देखिए GST के हमारे थ्री पार्ट्स हैं। फर्स्ट हमारा है CGST, सेकंड हमारा है SGST और थर्ड हमारा है IGST। जब हम विद इन स्टेट सेल करते हैं, सेल या परचेज़ करेंगे, मींस हम यूपी में रहते हैं और यूपी में ही सेल या परचेज़ करेंगे तो हमारे कौन से दो टैक्स लगते हैं, एक हमारा CGST लगेगा, दूसरा हमारा लगेगा SGST। CGST हमारा होता है central goods and service tax और SGST होता है state goods and service tax. तो दो टैक्स लगेंगे विद इन स्टेट। लेकिन अगर हम स्टेट के बाहर सेल करते हैं, मीन्स हम यूपी में रहते हैं, हम गुजरात में सेल करते हैं या महाराष्ट्र में सेल करते हैं, तो हमारा केवल एक टैक्स लगेगा IGST। IGST क्या है? Integrated goods and service tax. कि गुड्स पे या किसी तरीके की आप सर्विस देते हैं तो उस पर क्या लगेगा? IGST। अब देखिए GST रेट्स की अगर बात करते हैं तो ऐसा नहीं कि कोई भी परसेंटेज टैक्स का चार्ज हो जाएगा, उसके फिक्स रेट है, या तो ज़ीरो परसेंट होगा मीन्स नील रेटेड होगी, फाइव परसेंट चार्ज होगा, या फिर ट्वेल्व होगा, एटीन होगा, या फिर ट्वेंटी एट परसेंट चार्ज होगा। तो एक एग्जांपल चलिए ले लेते हैं। देखिए मान लीजिए जैसे एटीन परसेंट GST चार्ज होता है किसी भी गुड्स पे, तो अगर हम विद इन स्टेट सेल करें तो कैसे चार्ज होगा? नाइन परसेंट चला जाएगा CGST में और नाइन परसेंट चला जाएगा SGST में, तो टोटल देखिए एटीन परसेंट ही चार्ज होगा। लेकिन अगर हम यही IGST सेल कर रहे हैं, मीन्स आउट ऑफ स्टेट अगर सेल कर रहे हैं, तो क्या होगा? एटीन परसेंट डायरेक्ट IGST में हमारा चला जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा चार्ज होगा टैक्स। अब बात करते हैं GSTR-1, GSTR-2 and GSTR-3B। GSTR-1, देखिए GSTR-1 kya hai, पूरी सेल की डिटेल हमारी किस में दिखेगी? GSTR-1 में दिखाई देगी। अब जैसे किसी को हमने गुड्स सेल किया है, उसने हमें गुड्स कुछ वापस की है, तो उसके लिए क्या हम क्रेडिट नोट इशू करेंगे, उसकी भी डिटेल हमारी पूरी कहाँ पे आएगी? GSTR-1 में आ जाएगी। सेकंड हमारा आता है GSTR-2। GSTR-2 में पूरी परचेज की रिपोर्ट हमें देखने को मिलेगी कि परचेज रिलेटेड जितनी इन्फॉर्मेशन होगी वो कहाँ होगी? GSTR-2 में। नेक्स्ट आता है GSTR-3B। GSTR-3B क्या है? सेल टैक्स, मीन्स जो हमने सेल करने पे टैक्स लिया है और जो परचेज करते टाइम हमने टैक्स दिया है, तो सेल टैक्स से परचेज टैक्स को जब माइनस कर देंगे तो हमारा क्या GSTR-3B आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा एक पॉइंट और आता है ITC। ITC क्या होता है? input tax credit होता है। तो अभी ये सारे पॉइंट्स हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। तो देखिए सबसे फर्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं। तो GSTR-2 हमारा क्या परचेज मैंने बताया जैसा कि शो करेगा, और GSTR-1 क्या है? सेल के लिए होता है। तो GSTR-2 purchase के लिए अब कोई भी गुड्स हमने एक लाख रुपए से ख़रीदा है, जिस पे GST कितना चार्ज हो रहा है? एटीन परसेंट चार्ज हो रहा है। तो ये हमारा देखिए CGST, SGST दोनों लग रहा है, तो ये हमारे किस किस टाइप की परचेज है? विद इन स्टेट, मीन्स हम यूपी में रहते हैं, यूपी में ही गुड्स को परचेज कर रहे हैं, तभी तो CGST और SGST दो टैक्स देखिए हमारे लग रहे हैं।
तो एक लाख का गुड्स था जिस पे हमने कितने नौ हज़ार सी जी एस टी दिया है, नौ हज़ार एस जी एस टी दिया है, तो गुड्स हमें कितने का पड़ा है, एक लाख अठारह हज़ार का। तो एक लाख अठारह हज़ार का हमने गुड्स परचेज़ किया है। अब हम इसको सेल करेंगे तो एक लाख का तो हमारा गुड्स है, लेकिन उस पर कुछ हम प्रॉफिट कमा के ही गुड्स को सेल करेंगे। तो हमने एक लाख दस हज़ार का गुड्स सेल कर दिया और उस पर कितना एटीन परसेंट हम भाई टैक्स लगाएंगे क्योंकि उसी रेट से हमने परचेज़ किया है, तो एटीन परसेंट इस पर GST चार्ज होगा। तो नौ परसेंट क्या जा रहा है, देखिए सी जी एस टी जा रहा है, नौ परसेंट जा रहा है S G S T, within state sale हो रही है। तो यही गुड्स अब क्या हो गया, अब जो एटीन परसेंट GST लगेगा एक लाख दस हज़ार पे लगेगा क्योंकि एक लाख दस हज़ार का हम गुड्स सेल कर रहे हैं। अब देखिए यही गुड्स हमने कितने का सेल किया, one lakh twenty nine thousand eight hundred, और लिया कितने का था हमने, वन लाख एटीन थाउजेंड का। अब देखिए अगर इसकी डिटेल हम देखेंगे तो कैसे दिखेगी, आउटवर्ड सप्लाई मीन्स हमने सेल कितने की करी है, एक लाख दस हज़ार की। अब इस पर सी जी एस टी हमें कितना मिला है, नौ हज़ार नौ सौ, एस जी एस टी हमने कितना लिया है, नौ हज़ार नौ सौ। तो total one lakh twenty nine thousand eight hundred देखिए यहाँ पे हम सेल कर रहे हैं। लेकिन एलिजिबल I T C कितना है कि हम कितना दे चुके हैं। तो परचेज़ करते टाइम देखिए हमने एक लाख का गुड्स लिया था, सी जी एस टी हमने नौ हज़ार दिया था, एस जी एस टी हमने नौ हज़ार दिया, लेकिन टैक्स में देखिए नौ सौ रुपये हम यहाँ पे एक्स्ट्रा ले रहे हैं। हमने नौ हज़ार पेमेंट करी थी लेकिन नौ सौ रुपये टैक्स के रूप में जो आपके पास पैसा आ रहा है ये आपकी लाइबिलिटी है कि आप गवर्नमेंट को दे दें। तो ये नौ सौ इसमें एक्स्ट्रा है, नौ सौ इसमें एक्स्ट्रा है। तो देखिए एलिजिबल आईटीसी हमारा एक लाख अठारह हज़ार का बन रहा है, जबकि outward supply one lakh twenty nine thousand eight hundred की बन रही है। तो देखिए बात करते हैं G S T R three B की। तो G S T R three B का रूल्स क्या होता है, tax liability minus eligible I T C equal payable amount. Payable amount क्या है, जो हमारी लाइबिलिटी है हमें देनी है। टैक्स लाइबिलिटी क्या है कि जो हमने कस्टमर से टैक्स के नाम पे पैसा लिया है वो हमारी टैक्स लाइबिलिटी है। और एलिजिबल आईटीसी क्या है कि जितना हम परचेस करते टाइम दे चुके हैं। तो यहाँ पे सी जी एस टी देखिए जो हमारा है, जो हमने मेरी टैक्स लाइबिलिटी है, टैक्स लाइबिलिटी कितनी है नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, ये हमने कस्टमर से लिया है। और यहाँ पे एस जी एस टी के नाम पे हमने कितना लिया है नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड। लेकिन एलिजिबल आईटीसी हमारा क्या है, मीन्स परचेस करते टाइम हमने दिया कितना है सी जी एस टी में नाइन थाउजेंड और एस जी एस टी में भी नाइन थाउजेंड दिया है। तो इस वाली टैक्स लाइबिलिटी से एलिजिबल आईटीसी माइनस होगा, मीन्स इस वाली अमाउंट से ये वाली अमाउंट माइनस हो जाएगी। नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से नाइन थाउजेंड को माइनस करेंगे तो नाइन हंड्रेड ये आएगा। और सेम वही यहाँ पे करेंगे नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से इस नाइन थाउजेंड को यहाँ पे हम लेस कर देंगे तो ये भी हमारी नाइन हंड्रेड की अमाउंट आ गई। तो टोटल हमारी अमाउंट कितनी हो गई, टोटल हमारी एटीन हंड्रेड की अमाउंट है जो कि हमारी क्या है, लाइबिलिटी है, टैक्स हमने एक्स्ट्रा ले रखा है, ये हमें गवर्नमेंट को देना है। तो ये हमारी G S T R three B की रिपोर्ट बनी। अब देखिए एक एग्जांपल हम और यहाँ पे ले रहे हैं, G S T R two जो हमारी है परचेज की रिपोर्ट है, GSTR-1 हमारा क्या सेल की रिपोर्ट है। यहाँ पे देखिए हम फाइव लैक्स का गुड परचेज कर रहे हैं, कितना परसेंट GST लग रहा है, एटीन परसेंट GST लग रहा है।
Nine percent C G S T है, नाइन परसेंट एस जी एस टी है, means with in state, state के अंदर ही हम परचेज़ कर रहे हैं। तो पाँच लाख का नौ परसेंट कितना आया, पैंतालीस हज़ार, और यही सेकंड हमारा एस जी एस टी में भी पैंतालीस हज़ार आ गया। तो गुड्स हमारी फाइव लैक्स की है, टैक्स के बाद हमें कितने की पड़ रही है, फाइव लैक्स नाइन्टी थाउजेंड की हमें ये गुड्स पड़ रही है। अब ये गुड्स हमने पाँच लाख की जो परचेज़ की थी, अब हमने यहाँ पे देखिए पूरा गुड्स ना सेल करके अभी हमने कितना सेल किया है, केवल चार लाख का गुड्स सेल किया है। और G S T R three B की रिपोर्ट हमें मंथली फाइल करनी पड़ती है, चाहे आप सेल करें या ना करें, कोई भी गुड्स आप परचेज़ करें या ना करें, लेकिन आपको G S T R three B की रिपोर्ट्स हर मंथली फाइल करनी पड़ेगी। तो देखिए अभी यहाँ पे केवल हमने चार लाख का गुड्स ही सेल किया है, एक लाख का गुड्स हमारे पास बच गया है, लेकिन टैक्स के नाम पे तो हम पहले पैंतालीस हज़ार दे चुके हैं, लेकिन अब जो एटीन परसेंट जी एस टी लग रहा है तो चार लाख पे लगेगा। तो हमें कस्टमर से मिला कितना है, thirty six thousand, thirty six thousand means seventy two thousand हमें क्या टैक्स के रूप में मिला है। चार लाख का गुड्स है और सेवेंटी टू थाउजेंड हमारा टैक्स है, means four lakh seventy two thousand का हमारा यहाँ पे गुड्स सेल हो रहा है। अब इसकी डिटेल देखेंगे तो देखिए आउटवर्ड सप्लाई मीन्स हम सेल कितने की करना है, चार लाख की। सी जी एस टी में मिला है थर्टी सिक्स थाउजेंड मिला है, एस जी एस टी में भी कितना मिला है थर्टी सिक्स थाउजेंड। टोटल हमें टैक्स में कितना मिला है सेवेंटी टू थाउजेंड, लेकिन हमने दे कितना दिया, पाँच लाख का हमने परचेज़ किया था, forty five thousand C G S T दिया था और फोर्टी फाइव थाउजेंड हमने एस जी एस टी दिया है, तो टोटल तो हमने टैक्स ज़्यादा दे दिया ना नाइन्टी थाउजेंड। तो अब इसका थ्री बी कैलकुलेशन किस तरीके से होगा, तो देखिए फॉर्मूला हमारा वही रहेगा, tax liability minus eligible I T C equal payable amount की हमें गवर्नमेंट को जितना देना होगा वो कैसे निकलेगा, टैक्स लाइबिलिटी से एलिजिबल आई टी सी माइनस कर देंगे। तो देखिए टैक्स लाइबिलिटी हमारी क्या है, टैक्स लाइबिलिटी हमारी थर्टी सिक्स थाउजेंड है, मीन्स जो हमें गवर्नमेंट को देनी है, लेकिन एलिजिबल आईटीसी हमारा कितना फोर्टी फाइव थाउजेंड, मीन्स हम पहले ही दे चुके हैं फोर्टी फाइव थाउजेंड, तो यहाँ पे माइनस का नाइन थाउजेंड आ जाएगा। सेम वही एस जी एस टी पे आएगा, थर्टी सिक्स थाउजेंड से फोर्टी फाइव थाउजेंड माइनस हो जाएंगे, तो इसमें भी नाइन थाउजेंड देखिए माइनस में आ रहा है। तो ये जो एटीन थाउजेंड की हमारी अमाउंट आ रही है ये क्या है, अभी हम हमारी गवर्नमेंट के पास अमाउंट एक्स्ट्रा पड़ी हुई है, जो हमने यहाँ पे रिपोर्ट्स फाइल करी हैं उसमें एटीन थाउजेंड की अमाउंट जो हमारी है ये गवर्नमेंट के पास पड़ी हुई है। वो कैसे, क्योंकि अभी हमारा पूरा गुड्स सेल नहीं हो पाया है। तो क्या गवर्नमेंट ये अब की बात जब गवर्नमेंट के पास अमाउंट होगी तो गवर्नमेंट हमें कैश में देगी? बिल्कुल नहीं, गवर्नमेंट हमें कैश में नहीं देगी। जब हम बचा हुआ ये एक लाख का माल सेल कर लेंगे तो इस पे हमें टैक्स की अमाउंट मिल जाएगी, और फिर हम जब अपनी पूरी रिपोर्ट्स फाइल करेंगे तो जो ये हमारी अमाउंट है उसी में एडजस्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से ये हमारा थ्री बी कैलकुलेशन हो जाएगा। सो ये था हमारा सेकंड एग्जाम्पल। एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं जिससे कोई भी डाउट आपको ना रहे। मैं आई थिंक बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट में आपको बता रही हूँ जिससे आपका डाउट क्लियर हो जाए कि किस तरीके से थ्री बी कैलकुलेशन होता है, GSTR-2, GSTR-1, ये सब क्या है। I think आपको समझ में आ रहा होगा। तो एक एग्जांपल और हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमने गुड्स कितना 5 लाख का परचेज किया है, 18% IGST इस पे लग रहा है, मीन्स आउट ऑफ स्टेट आप यहाँ पे परचेज कर रहे हैं, क्योंकि देखिए एक टैक्स लग रहा है IGST, 90,000 डायरेक्ट लग गया है। तो हमने गुड्स कितने का परचेज किया है, 5,90,000 का परचेज किया है। अब बात आती है इस गुड्स को सेल करने की, तो 5 लाख का तो हमारा गुड्स है, अब कुछ प्रॉफिट कमा के हम इसको सेल करेंगे। तो यहाँ पे हमने गुड्स कितने का सेल कर दिया, 6 लाख का हमने गुड्स सेल कर दिया। तो जब 6 लाख का गुड्स सेल करेंगे तो देखिए फर्स्ट हमने क्या है, 2 लाख का जो गुड्स हमने सेल किया है वो कौन सा IGST सेल कर लिया। मीन्स हम यूपी में रहते हैं, हमने गुजरात या महाराष्ट्र में IGST सेल कितने की, ये 2 लाख की कर दी। अब 2 लाख पे 18% हम टैक्स लगाएंगे, क्योंकि हमने भाई टैक्स दे के ख़रीदा है, तो 18% इस पे IGST लगेगा। तो 2 लाख का देखिए 18% कितना हो गया, 36,000, 36,000 आ गया। तो देखिए यहाँ पे 4 लाख का गुड्स हम ये सेल कर रहे हैं, ये 4 लाख का गुड्स हमने सेल कर दिया है, इस पे 9% CGST लगा और 9% लगा SGST, means 36,000, 36,000। अब ये गुड्स हमारी कितने की होगी, 7,08,000 की हमारी ये गुड्स हो गई। अब इसकी डिटेल्ड हम एक बार देखिए, आउटर सप्लाई कैसे किया है, 2 लाख का हमने किया है जिसपे हमारा IGST लग रहा है 36,000, जो कि हमें कस्टमर से मिला है, मीन्स सेल पे हमें मिल रहा है। और ये Outward Supplies 4 लैक्स की हमने की है, इस पर 36,000 CGST है और 36,000 SGST है, ठीक। तो टोटल हमने यहाँ पे टैक्स के नाम पे कितना लिया है, 1,08,000। देखिए इन तीनों को ऐड करेंगे ना, Outward Supplies तो हमारी दो हैं, एक IGST की सेल है और एक विद इन स्टेट है जिसपे CGST और SGST में मिल रहा है। तो इन तीनों को जब हम ऐड कर देंगे तो टोटल हमें टैक्स के नाम पे कितना मिला है, 1,08,000 का। लेकिन एलिजिबल ITC हमारा कितना है, 5 लाख देखिए हमने परचेज़ किया था जिसमें हमने 90,000 दे दिया था, तो एलिजिबल ITC हमारा कितना है, 90,000। तो देखिए टैक्स लाइबिलिटी 1,08,000 है, एलिजिबल ITC हमने कितना दिया है 90,000, ये वाली अमाउंट, तो पेबल अमाउंट हमारी कितनी आ गई 18,000, ठीक है, 18,000 ये आ गई। इसका डिटेल्ड कैलकुलेशन कैसे CGST SGST का आपस में कैलकुलेशन होगा। अब देखिए इसकी अगर और डिटेल्ड की बात करते हैं तो किस तरीके से होगा, 90,000 हमने दिया था, टैक्स पहले ही हम परचेज करते टाइम दे चुके थे, माइनस 36,000, ये कौन सा माइनस करें, IGST सेल वाला, क्योंकि IGST purchase करी थी, तो इस 90,000 से हमने 36 माइनस कर दिए, बचा कितना 54,000। अब 54,000 हमारा पहले ही टैक्स के रूप में गवर्नमेंट के पास पड़ा है, लेकिन हमने और यहाँ पे CGST SGST ये वाले दो टैक्स कस्टमर से लिए हैं, तो ये हमारी लाइबिलिटी है, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे, कितना है 72,000। 72,000 ये हमारा कौन सा है, ये हमारी टैक्स लाइबिलिटी है जो हमने गवर्नमेंट कस्टमर से लिया है। 72,000 ये हमारी टैक्स लाइबिलिटी है, minus eligible ITC, eligible ITC कितना है 54,000 हमारा है।
कि ये हमारा पहले से गवर्नमेंट के पास पड़ा है। तो सेवेंटी टू थाउजेंड से फिफ्टी फोर थाउजेंड लेस कर देंगे तो कितना बचेगा, एटीन थाउजेंड। एटीन थाउजेंड ये हमारी क्या है, पेबल अमाउंट है जो कि हमें गवर्नमेंट को पे करनी है टैक्स के फॉर्मेट में। तो अगर आप इजी कॉन्सेप्ट में देखें तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, और पूरा कैलकुलेशन अगर आप जानना चाहें तो इस तरीके से दोनों ही मेथड सही हैं। तो ये हमारा है GST का डिटेल्ड वीडियो की GSTR-1, GSTR-2, GSTR-3B क्या है, किस तरीके से कैलकुलेशन होता है, GST के टाइप्स क्या हैं। तो आई होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट GST का समझ में आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।